हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं रोहित रघुवंशी, आपका रीजनिंग एजुकेटर, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार Exampur बैंकिंग क्लासेस में। प्यारे साथियों, उम्मीद है आप लोग स्वस्थ हैं, तैयारी में आप लोग उतनी ही अच्छे से व्यस्त भी हैं। जल्दी से आ जाएं सभी लोग, स्टार्ट कर रहे हैं अपने सेशन को तेज़ी से। आ जाइए भाई। Good morning, very good morning. कैसे हो भाई आप लोग, बताइए जल्दी। हम्म, गुड मॉर्निंग। एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा सभी लोग ना जल्दी से। हेलो जी, हेलो, गुड मॉर्निंग। चलिए करें, स्टार्ट करें सेशन को, स्टार्ट करें। देखिए, अगर आ, कोई भी हमारे साथ पहली बार जुड़ता है तो चैनल को Subscribe कर लें, Exampur बैंकिंग क्लासेस जरूर Subscribe कर लीजिएगा, ठीक है। आप हमारी बैंकिंग टीम से बहुत अच्छे से रूबरू हैं। ये हैं हमारे शिवम सर, ये हमारी रूपम मैम, पीयूष सर हमारे, Rohit sir, Nancy ma'am, Jyotsna ma'am, Anil Jadon sir, Rajesh Mishra sir, ठीक है, प्रीति मैम। इन सभी लोगों को आप बहुत बखूबी से जानते हैं। लोगों की आ, परिवर्तन 2.0 में रेगुलर आप क्लास ले भी रहे हैं, जिन बच्चों ने कोर्स को बाय किया है, ठीक है। और यूट्यूब पे भी इनकी रेगुलर बेसिस पे दो दो क्लासेस सभी की टीचर्स की हो ही रही हैं मोस्टली, ठीक है ना। चलिए आ जाइए सभी लोग, एक बार शेयर करके आइएगा जल्दी से, स्टार्ट करते हैं। देखिए भाई, SBI Clerk 2021, आप जानते हैं पेपर किसी भी वक्त होता हो सकता है, अभी डेट नहीं, लेकिन अभी भी आपके पास समय है। आप चाहते हैं कि रिकॉर्डेड फॉर्मेट में और कुछ क्लासेस जो आप लाइव ले सकते हैं वो लाइव, और जो कुछ क्लासेस आपकी रिकॉर्डेड वो रिकॉर्डेड, तो आप इस कोर्स को ले सकते हैं। ट्रिपल नाइन में है ये। अगर आप चाहते हैं कि कुछ बेहतर, कुछ अलग, सबसे अलग आपको मिल जाए, तो वो इस बैच के द्वारा आप ले सकते हैं, ठीक है। इसी रूप में सेम आरआरबी क्लर्क का भी सेम इसी में चल रहा है, IBPS RRB clerk, IBPS RRB PO और क्लर्क। देखो ध्यान रखना, ये जो सिर्फ फीस है ये मात्र किसके लिए, मतलब ये प्रीलिम्स और मेंस दोनों कंबाइंड है इस फीस में। अदरवाइज अगर प्रीलिम्स और मेंस की बात की जाए तो कम से कम ढाई तीन हज़ार रुपये का मान लीजिए ये मैटर, ठीक है। लेकिन आपको सिर्फ ट्रिपल नाइन में पूरा प्रीलिम्स से मेंस तक के लिए आईबीपीएस आरआरबी पीओ क्लर्क के लिए भी आपका बैच चल रहा है, ठीक है ना। तो इसको भी एसबीआई क्लर्क के साथ साथ आईबीपीएस आरआरबी पीओ क्लर्क भी है साथ में, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कुछ बेहतर, कुछ अलग, तो आप ले सकते हैं इस कोर्स को, ठीक है। चलिएगा, कह रहा है to be the best you must be able to handle the worst. ठीक है, आप हैंडल कर सकते हैं, ठीक है ना, इजीली। तो ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना, बहुत अच्छी बात है। चलिए स्टार्ट करें भाई, क्वेश्चंस पे आ जाएं, जल्दी से बताएंगे एक बार सभी क्वेश्चंस पे चलें। चलिए, ये तो हो गया था, ये भी हो गया था शायद, ये भी हो गया था, है ना। ये देखिए इस क्वेश्चन को देखिए सभी लोग, जल्दी से इस क्वेश्चन को देखिए सभी के सभी, सभी बच्चे इस क्वेश्चन को देखेंगे आराम से, अच्छे से, जल्दी से देखेंगे सभी के सभी। देखिए भी जल्दी, और हिंदी में देखना चाहते हैं तो हिंदी में देख लीजिए, हिंदी में देखना चाहते हैं तो हिंदी में देख लीजिए, ठीक है। ये हिंदी में दिया गया है आपको, ये जो है हिंदी में भी दिया गया है, ठीक है, आप हिंदी में भी देख सकते हैं। देख लिया हिंदी में, एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा सभी लोग, एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना सभी के सभी, ठीक है। चलिए भाई देखते हैं इस क्वेश्चन को जल्दी से करिए। चलिए आ जाइए, देखिए आपसे कह रहा है भाई कि certain persons are sitting in a row, G is second left to C. G जो है वो आपका क्या है, जी सेकंड लेफ्ट में, सी के सेकंड लेफ्ट में है। More than eight person sit between A and H, A और एच के बीच में आठ से अधिक लोग बैठे हैं। अभी सिर्फ हम इंफॉर्मेशन को जॉट कर रहे हैं, ठीक है, अभी हम अपनी इंफॉर्मेशन को लिख रहे हैं, फिर उसके बाद क्वेश्चंस पे चले, ठीक है, फिर हम कंडीशंस को देखते चलेंगे। अभी इंफॉर्मेशन लिखी जा रही है, मतलब जो ये छोटी छोटी कंडीशंस हैं इनको जॉट कर लेते हैं, फिर देखते हैं कोई इंफॉर्मेशन हमें सटीक मिलती है, डेफिनेट मिलती है तो उसको पुट करते हैं। जैसे देखो यहाँ पर ये कह रहा है एम से third from one of the end. अब देखो एम किसी एंड से तीसरे स्थान पर है, तो भैया यहाँ से लेफ्ट से तीसरे पर हो सकता है ऑब्वियसली, आपका राइट से भी तीसरे पर हो सकता है भाई, ऑब्वियसली हो सकता है, क्या दिक्कत है, ठीक है। फिर आपसे आगे कह रहा है कि भाई इमीडिएट राइट टू आई, एम जो है वो आई के इमीडिएट राइट में है, एम जो है वो आई के इमीडिएट राइट में है, ठीक है। कह रहा है no one sit to the right of D, तो मान लेते हैं मैं कि भाई डी यहाँ हो सकता है, डी यहाँ तो फिक्स हो जाएगा कि भाई डी के राइट में कोई नहीं है, इधर भी डी के राइट में कोई नहीं है, यहाँ तो कंफर्म है, यहाँ डी के राइट में कोई नहीं है। All the person facing same direction, अब सेम डायरेक्शन का मतलब ये है कि भाई आप नॉर्थ फेस कराना चाहें तो नॉर्थ, और अगर साउथ फेस कराना चाहे साउथ, लेकिन पहले एक बार चेक जरूर कर लें कहीं नॉर्थ साउथ दिया तो नहीं गया है, लेकिन मेरी निगाह यहाँ जाती है कि भाई ये कह रहा है नॉर्थ, तो अब मैं समझ गया कि सभी पर्सन आपके all the person facing north same direction. अगर सारे पर्सन सेम डायरेक्शन फेस कर रहे हैं तो इसका मतलब सीधा सीधा साफ साफ है कि भाई अगर नॉर्थ कहा गया है तो फिर सभी पर्सन नॉर्थ ही फेस करेंगे, फिर उसमें कोई दोहरा वाली बात भी नहीं बचेगी, ठीक है। आगे आपसे क्या कह रहा है, F is not next to M, F जो है वो एम का नेक्स्ट नहीं बैठा है एफ, ठीक है। A is fourth to the left of E, A जो है वो आपका क्या है, ई के फोर्थ लेफ्ट में है। Who is exactly between I and C, E जो है वो आई और सी के एग्जैक्टली बीच में है, आई और सी के एग्जैक्टली बीच में है। More than two person sit between C and M, C और एम के बीच में दो से अधिक लोग हैं, सी और एम के बीच में दो से अधिक लोग हैं, ठीक है, ठीक है। सी और एम के बीच में क्या है, दो से अधिक लोग हैं, ठीक। फिर कह रहा है three person sit between J and D, J और डी के बीच में कितने लोग हैं, तीन पर्सन है, ठीक है भाई। फिर आगे आपसे क्या बोल रहा है, आगे आपसे क्या बोल रहा है भाई, देखो five person sit between I and C, I और सी के बीच में कितने लोग हैं, फाइव पर्सन है। तो भाई देखो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, सी आपका यहाँ आ गया, सी के सेकंड लेफ्ट में आपका जी आ गया, ठीक है। और फिर आपका आगे क्या बोल रहा है, कह रहा है आई और सी के बीच में ई है, तो दो छोड़कर और दो छोड़कर ई आपका यहाँ हो जाएगा। आई और सी के बीच में, आई और सी के बीच में कौन है, ई है। इधर से दो छोड़कर ई, इधर से दो छोड़कर ई, ठीक है। ई के फोर्थ लेफ्ट में ए है, एक दो तीन, फोर्थ लेफ्ट में आपका क्या हो गया, ए हो गया। इधर आप देखेंगे तो इधर क्या कह रहा है अभी, इधर भी देखिए ध्यान से थोड़ा सा, इधर अगर देखें तो आई और सी के बीच में पांच, एक दो तीन चार पांच, सी, सी के सेकंड लेफ्ट में आपका क्या है, जी है। सी के सेकंड लेफ्ट में आपका क्या है, जी है, ठीक है। आई और सी के बीच में ई, तो आई और सी के बीच में ई हो गया, ठीक है भाई। फिर आपसे कह रहा है कि सी के ई के फोर्थ लेफ्ट में आपका क्या है, ई ए है, एक दो तीन, फोर्थ लेफ्ट में आपका क्या हो गया, ए हो गया। ई के फोर्थ लेफ्ट में आपका क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है भाई। क्लियर बात है सभी को या नहीं, बोलो जल्दी से, क्या ये बात सभी को क्लियर है, हाँ या नहीं?
आप कहेंगे सर क्लियर है, ठीक है। M is second right to of A, M जो है वो क्या है, ए के सेकंड राइट में है, एम ए के सेकंड राइट में एम है। यहाँ कहेंगे सर ए के सेकंड राइट में तो कहीं दूर दूर तक नहीं है ये, ए के सेकंड राइट में तो दूर दूर तक ये है भी नहीं, यहाँ ए के सेकंड राइट में एम, तो ये वाला पॉसिबल केस आपका रॉन्ग, ये वाला पॉसिबल केस आपका कैसा हो जाएगा बच्चों, रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। फिर आपसे कह रहा है J sit immediate right of C, C के इमीडिएट राइट में आपका क्या है, जे है, ठीक है। चलिए जे और डी के बीच में तीन पर्सन है, ये बात क्लियर हो गई, तो यहाँ पे एक दो तीन, यहाँ पे आपका डी हो जाएगा, ठीक है भाई, क्लियर बात ये सभी को। आगे आपसे क्या कह रहा है, आगे आपसे कह रहा है कि भाई H sit second to the right of F, H जो है वो आपका क्या है, एफ के सेकंड राइट में है, एच आपका क्या है, एफ के सेकंड राइट में एच, ठीक है भाई। आगे आपसे कह रहा है कि L sit third to the left of K, L जो है वो आपका क्या है, के के थर्ड लेफ्ट में है। B is one of the person, कह रहा है कि बी आपका इनमें से कोई एक पर्सन है, बी जो है इनमें से कोई एक पर्सन है, ठीक। तो अब आपने देखना है कि भाई क्या करा जाए। आप जानते हैं कि सर ए और एच के बीच में आठ से अधिक लोग हैं, तो आप देखेंगे ए यहाँ पर है तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, आठ से अधिक पर्सन, नौ तो यहाँ हो गए, आठ से अधिक मतलब नौ, नौ तो कम से कम होने चाहिए, तो इसका मतलब एच यहाँ आ सकता है, यहाँ आ सकता है। उसने कहा एफ के सेकंड राइट में एच, अगर मैं एच को यहाँ रखता हूँ तो एफ यहाँ होना चाहिए जबकि जे ऑलरेडी है, तो फिर मुझे एच यहाँ रखना पड़ेगा, एफ के सेकंड राइट में एच यहाँ हो गया, ठीक है। फिर आपसे बोल रहा है के के थर्ड लेफ्ट में एल, तो सिर्फ यही पॉसिबल है, के के थर्ड लेफ्ट में एल। कह रहा है B is one of the person, B आपका क्या है, पर्सन, तो एक जगह खाली है यहाँ पर, B is one of the person, यहाँ पर बी आपका यहाँ जाएगा, और ये कैसा हो गया आपका, कंप्लीट हो गया, ये आपका क्या हो गया, कंप्लीट हो गया, ठीक है। Good morning, very good morning, सही है भाई, क्या ये बात क्लियर है, हाँ या नहीं बताइए एक बार जल्दी से, क्या ये बात क्लियर है सभी को या नहीं है? गुड मॉर्निंग, कर लिया भाई? चलिए How many person are sitting in the row? इस रो में कितने पर्सन है? दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, तेरह। कितने हैं भैया? कितने हैं इसमें? तेरह। B option right. B option आपका कैसा हो जाएगा? राइट हो जाएगा। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का कैसा होगा? Right answer. थर्टीन कितने होंगे भाई? थर्टीन होंगे, थर्टीन। ठीक है, कितने होंगे? थर्टीन होंगे। कंफ्यूजन का तो कोई मतलब ही नहीं था इसमें। क्या कंफ्यूजन है बताइए, इसमें क्या कंफ्यूजन है बता तो दो एक बार। कंफ्यूजन का कोई भी एक लाइन बताइए, कोई एक लाइन बताओ कि सर ये लाइन मुझे कंफ्यूज कर रही थी। कोई भी एक लाइन आपको लग रहा है कि हाँ सर ये लाइन हमें कंफ्यूज कर रही थी, एक बार वो कोई भी बता दीजिए, कोई भी जो भी आपके लिए लाइन लग रहा है कि हाँ ये लाइन हमें परेशान कर रही है, तो उसके बारे में एक बार बताओ तो सही। एक बार ये तो बताओ कि सर हाँ ये लाइन हमें परेशान कर रही है, बताइए जल्दी से, बोलो जल्दी। सी के सेकंड लेफ्ट में जी रखा गया था, सी के सेकंड लेफ्ट में, और आई और सी के बीच में पांच, दो चार पांच, आई और सी के बीच में पांच पर्सन, ठीक है, ये रहा आई और सी के बीच में पांच, और सी के सेकंड लेफ्ट में जी, सी के दूसरे बाएं तरफ जी। अरे इतनी फूहड़ लाइन पूछ रहे हो आप, हैं इतनी, इतना गंदी लाइन। और कोई बात, और कोई बात किसी को कुछ पूछनी है जल्दी से बोलो, और कोई बात पूछनी है किसी को बताइए जल्दी। चलिए इस क्वेश्चन को देखिए भाई जल्दी से सभी, इस क्वेश्चन को देखो जल्दी से सभी लोग, जल्दी से।
इस क्वेश्चन को देखिए जल्दी से। Eight persons are sitting around a rectangular table such that two persons sitting, uh, on each side of the table. The one sitting on the shorter side of the table face away from the center and the one sitting on the longer side of the table face toward the center. इसमें कोई लॉन्गर शॉर्टर का कोई मतलब नहीं, जो मर्जी चाहे वो मान लीजिए, जो मर्जी चाहे वो मान लीजिए। जैसे मैंने शॉर्टर साइड ये मान ली तो ये फेस अवे फ्रॉम सेंटर हो जाएगा, और ये जाली जो लार्जर साइड मान ली, ये मैंने क्या मान ली, इसमें अंदर की तरफ देख रहे हैं। कोई भी मान लीजिए, ऐसा नहीं है कि यही माने, ये मान ले शॉर्टर साइड, तो यहाँ पर ये बाहर की तरफ हो जाएंगे, ये अंदर की तरफ हो जाएंगे, बस खत्म। कह रहा है no two person sitting opposite to each other are next to each other according to alphabetical order. कह रहा है कोई भी दो पर्सन जो एक दूसरे के अपोजिट बैठे हैं वो आपके अल्फाबेटिकल ऑर्डर के जो नेक्स्ट, जैसे बी के अगला नेक्स्ट आता है ना सी, या बी से पहले आपका ए आता है, ठीक है, तो वो एक दूसरे के no two person to sit opposite to each other, तो दो पर्सन वो एक दूसरे के अपोजिट नहीं बैठे होंगे, जो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में एक दूसरे के नेक्स्ट आते हैं वो एक दूसरे के अपोजिट नहीं होंगे, ठीक है। चलिए आगे आपसे क्या कह रहा है, आगे आपसे कह रहा है A is immediate left to G who sit at the shorter side. Shorter side आपकी ये है, जी के इमीडिएट, जी के इमीडिएट लेफ्ट में, ठीक है ना, इमीडिएट लेफ्ट में आपका ए यहाँ। अब लेकिन पॉसिबल तो ऐसा भी है जी यहाँ नहीं यहाँ भी तो हो सकता है, जी यहाँ ना होके यहाँ भी हो जाए, तब तो ए दूसरी साइड पर आ जाएगा भाई, तब तो ए आपका लॉन्गर साइड पर आ जाएगा, ठीक है ना। तो हम दोनों पॉसिबिलिटी इस बार साथ के साथ लेकर चलेंगे, ठीक है भाई। मैंने जी को एक बार यहाँ मान लिया, जी के इमीडिएट लेफ्ट में ए को मैंने यहाँ मान लिया, ठीक है। चलिए आगे आपसे देखिए क्या कह रहा है, H is second to the right of F. H जो है वो आपका क्या है, एफ के सेकंड राइट में है, ठीक है। फिर कह रहा है C is immediate left of B, C जो है वो बी के इमीडिएट लेफ्ट में है, ठीक भाई। B who sit opposite to D, B जो है वो डी के अपोजिट में है, ठीक है। A sit opposite to one of the immediate neighbour of C, कह रहा है ए जो है वो आपका क्या है, इमीडिएट नेबर है सी का, तो ए के जो अपोजिट में है सी यहां भी हो सकता है पड़ोसी, सी यहां भी हो सकता है। अगर मैंने सी को यहां रख दिया तो आपसे बोल रहा है कि भाई बी के इमीडिएट लेफ्ट में सी है, अगर मैं बी को यहां रखता हूं तो ये तो इमीडिएट राइट आएगा, बी को मैं यहां रखता हूं तो इमीडिएट राइट आएगा, तो सी यहां नहीं हो सकता फिर, तो फिर सी कहां होगा, ए के अपोजिट में जो पर्सन है वो सी का पड़ोसी, सी का पड़ोसी ये हो जाएगा। तो आपसे कह रहा है क्या बी के इमीडिएट लेफ्ट में, बी के इमीडिएट लेफ्ट में, तो आप जानते हैं ए के अपोजिट में बी नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि ए के अगला क्या आता है, लेटर बी आता है, ए का नेक्स्ट लेटर बी, तो ए के अपोजिट में आपका यहां नहीं आ पाएगा बी, क्योंकि यहां पे बी के इमीडिएट लेफ्ट में ये भी तो हो रहा है ना, बी यहां रख दोगे तो बी के इमीडिएट लेफ्ट में सी, लेकिन बी इसलिए यहां नहीं हो सकता क्योंकि ए के अपोजिट में आपका क्या नहीं होगा, बी नहीं होगा, क्योंकि ए का नेक्स्ट लेटर अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग बी है, तो यहां बी नहीं होगा तो बी यहां, बी के इमीडिएट लेफ्ट में सी और बी के अपोजिट में डी, ठीक है। और दूसरी बात कि बी के अपोजिट में डी है तो यहां वैसे भी पॉसिबल नहीं, क्योंकि बी के अपोजिट में डी होना है ना कि ए, ठीक है। चलिए दूसरी बात क्या है, अब अब क्या है, कह रहा है एच के एफ के सेकंड राइट में एच। अब आप कहेंगे सर यहाँ ये दोनों पॉसिबल है, लेकिन बचा हुआ फिर पर्सन कौन आएगा, यहाँ पे ई बचा तो ई यहाँ जाएगा। आप कहेंगे सर ई के अपोजिट में एफ नहीं हो सकता, ई के अपोजिट में एफ, क्योंकि अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग ई का नेक्स्ट लेटर एफ होता है, तो यहाँ एफ नहीं होगा तो एफ यहाँ हो जाएगा, एफ के सेकंड राइट में एच यहाँ, और ये क्वेश्चन आपका डन। यहाँ पर देखिए आप, ए का पड़ोसी, ए के अपोजिट में जो पर्सन है उसका पड़ोसी सी है। अगर मैं सी को यहाँ रखता हूं तो बी के इमीडिएट लेफ्ट में, बी के इमीडिएट लेफ्ट में, आप कहेंगे सर बी के इमीडिएट लेफ्ट में आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे रख देता हूं ए का पड़ोसी, ए के अपोजिट में जो पर्सन है उसका पड़ोसी सी यहाँ रख दिया मान लीजिए, तो आप कहेंगे यहाँ तो जी ऑलरेडी है, यहाँ तो मतलब नहीं है। यहाँ पे अगर बी को रखोगे तो बी के इमीडिएट राइट में कहलाएगा, ना कि इमीडिएट लेफ्ट में। तो आप कहेंगे सर सी यहाँ नहीं आ सकता, फिर फिर आएगा सी यहाँ, फिर आप कहेंगे सर ए के अपोजिट में बी नहीं हो सकता, ठीक है। और वैसे भी ए के अपोजिट में बी आपका अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग होगा नहीं, तो फिर बी आपका यहाँ, बी के इमीडिएट लेफ्ट में आपका क्या सी, और बी के अपोजिट में क्या है डी है, बी के अपोजिट में क्या डी। लेकिन आप कहेंगे सर एफ के सेकंड राइट में एच, ये तो दोनों पड़ोसी हैं, सेकंड तो हो नहीं हो सकता। यहां से देखोगे भाई दो छोड़कर तीन छोड़कर है, इधर से भी तीन छोड़कर है, इसको और इसको देखे तो दो छोड़कर है, तो ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। एफ के सेकंड राइट में एच यहां नहीं आ सकता, एफ के सेकंड राइट में एच यहां पॉसिबल नहीं है, यहां पॉसिबल नहीं है, तो ये वाला पॉसिबल केस आपका रॉन्ग, ये वाला पॉसिबल केस आपका रॉन्ग, ठीक है। फर्स्ट वाला आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। फर्स्ट वाला आपका क्वेश्चन कैसा हो जाएगा बच्चों, करेक्ट हो जाएगा। क्या ये क्लियर है सभी को? चलिए भाई, हिंदी वाले अगर चाहते तो हिंदी में स्क्रीनशॉट ले लें सभी लोग। हिंदी वाला कोई बच्चा है जो स्क्रीनशॉट लेना चाहता है वो स्क्रीनशॉट ले ले। हिंदी वाला कोई बच्चा अगर चाहता है स्क्रीनशॉट लेना तो स्क्रीनशॉट ले सकता है जल्दी से। ले लिया भाई, चलिए आगे देखिए। Who among the following sit opposite to H? H के अपोजिट में कौन है भैया? एच के अपोजिट में ई है। एच के अपोजिट में क्या है? E, A option right. H के अपोजिट में क्या है बच्चों? ई है। एच के अपोजिट में क्या होगा? ई होगा। क्या ये बात क्लियर है सभी को? अरे क्या ये बात क्लियर है सभी को या नहीं, बताइए जल्दी से। हाँ बोलो भाई, जल्दी बताइए, क्या ये बात क्लियर सभी को या नहीं? चलिए आगे देखिए भाई, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। इस क्वेश्चन को देखिए जल्दी से, ट्राई कीजिए एक बार, एक बार ट्राई कीजिए सभी के सभी जल्दी से।
चलिए देखें, देखें भाई, आ जाइए। 8 person M N O V W X Y and Z attend meeting on different month of a year, January, February, March and April. January, February, March and April. ठीक है भाई, कह रहा है कि भाई such that not more than 2% attend their meeting in the end of the month. ठीक है, कह रहा है कि, uh, that not more than 2%, obviously बात है। Meeting can be held on either 10 और 11, या तो मीटिंग 10 को होगी या मीटिंग 11 को होगी। ठीक है भाई, चलिए आगे देखिए। आपसे आगे कह रहा है no two meeting can be held on the same day, obviously कह रहा है not more than 2% attend their meeting in the each of the month. ठीक है ना, चलिए W attend meeting in a month which has less than, uh, 30 days. Less than तो भैया फरवरी में ही होते हैं, तो W आपका 10 तारीख को भी हो सकता है, W आपका किस तारीख को हो सकता है, 11 को भी हो सकता है फरवरी में। And, uh, only one person attend meeting between W and Z. तो भैया इसकी तो बहुत पॉसिबल केसेस है, नीचे भी हो सकता है ऊपर भी, इसमें ज़्यादा पॉसिबल बनाने की जरूरत नहीं है। O attends meeting in March, O जो है उसका किस में है, मार्च में है। ठीक है, फिर आपसे कह रहा है कि M attends meeting on even day, M जो है वो आपका इवन मतलब 10 तारीख को करेगा, आ, वो आपकी कोई सा भी मंथ हो सकता है, वो आपका कोई सा भी मंथ हो सकता है, जनवरी, अब यहाँ तो इस वाले केस में तो जनवरी मार्च अप्रैल होगा। ठीक है, आपसे कह रहा है equal number of meeting are between Z and X is there between Z and Y. Z और एक्स के बीच में जितनी मीटिंग होंगी उतनी ही जेड और वी के बीच में होंगी। इसका मतलब है जेड आपका इन दोनों का एक्स और वी का क्या होगा, कॉमन होगा। जेड जो होगा वो एक्स और वी का कॉमन। कह रहा है जेड और एक्स के बीच में जितनी मीटिंग है, जितनी मीटिंग जेड और एक्स के बीच में है उतनी ही मीटिंग आपकी जेड और वी के बीच में भी होंगी। ठीक है, आगे आपसे कह रहा है कि Y attends meeting immediate before X, Y जो है वो इमीडिएटली बिफोर है एक्स से पहले, इमीडिएटली बिफोर। ठीक है, इमीडिएटली बिफोर है। ठीक, चलिए अब क्या किया जाए भाई, अब क्या करें बताइए जल्दी, अब क्या करें बोलो जल्दी से। ठीक है, तो अब क्या करें, क्या कर सकते हैं, क्या किया जा सकता है, क्या किया जा सकता है, तो देखेंगे ध्यान से भाई। अब तो पॉसिबल मानना ही पड़ेगा आपको, एक छोड़ के आपने मान लिया जेड मान लिया। अभी यहाँ पे इस वाले केस में यही देखते हैं, ऐसा भी हो सकता है कि जेड आपका ऊपर भी हो सकता है, लेकिन हमारे पास स्पेस नहीं है, इसको बाद में देख लेंगे। डब्ल्यू और जेड के बीच में अभी हमने एक केस माना कि नीचे माना हमने, अब जब इस ये गलत हो जाएगा तो फिर डब्ल्यू और जेड के बीच में ऊपर ले लेंगे, ठीक है। फिर आपसे कह रहा है कि भाई ओ जो है वो मार्च में है, तो यहाँ जेड आ गया तो यहाँ ओ आ जाएगा, ठीक है, यहाँ ओ आ जाएगा। यहाँ देखोगे तो डब्ल्यू, यहाँ भी फिर हमने एक छोड़ के जेड को नीचे मान लिया, तो ओ आपका कहाँ गया, मार्च में आ गया, ठीक है, ओ आपका कहाँ गया, मार्च में। फिर आपसे आगे कह रहा है कि भाई जेड और एक्स के बीच में जितने पर्सन है उतने ही जेड और वी के बीच में है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो भाई मान लीजिए कि अगर जेड से ऊपर रखते हैं दो छोड़ के, ध्यान से सुनना, क्योंकि दो छोड़कर तो पॉसिबल आपका होना ही होना है, क्योंकि जेड से ऊपर एक और दो तो हो ही हो, तो दो छोड़ के अगर मान लीजिए एक्स हो गया, मान लीजिए दो छोड़कर एक्स हो गया, तो दो छोड़कर वी भी तो होना चाहिए। जितने पर्सन जेड से ऊपर हैं उतने ही पर्सन why we के नीचे, क्योंकि जेड जो है वो एक्स और वी का बीच कॉमन होगा जेड। तो जेड से ऊपर अगर दो छोड़कर एक्स है तो दो छोड़कर नीचे, तो आप कहेंगे सर जेड के तो बाद केवल दो ही है, तो ये तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग ये वाली कंडीशन तो हमारी कैसी हो जाएगी, रॉन्ग हो जाएगी। तो आप कहेंगे सर फिर जेड को आप यहाँ मत रखिए, फिर ऊपर रखिए, ऊपर से वैसे पॉसिबल नहीं हो पाएगा, एक छोड़कर आपने यहाँ पे जेड को रख दिया, ऊपर छोड़ के आपने यहाँ रख दिया जेड, तो भाई एक्स यहाँ आ नहीं सकता क्योंकि एक्स से पहले वाई है। और यहाँ आपने अगर मान लीजिए वी रख दिया तो एक्स आपको यहाँ रखना पड़ेगा, तो एक्स से पहले जस्ट पहले आपका क्या होना चाहिए, वाई। तो ये वाला पॉसिबल केस तो संभव ही नहीं है, ये वाला पॉसिबल केस तो आपका संभव है ही नहीं। अगर यहाँ देखा जाए, यहाँ अगर देखा जाए तो आप कहेंगे कि सर दो छोड़कर अगर देखा जाए कि भाई जेड और एक्स के बीच में तो एक दो, एक दो यहाँ पे अगर मैंने मान लिया आ, एक्स भी आ सकता है, वी भी आ सकता है। मैंने यहाँ दो छोड़ के यहाँ पे एक्स मान लिया तो एक्स से जस्ट पहले वाई आ जाएगा, एक्स से जस्ट पहले आपका क्या आएगा, वाई आएगा। तो मान लेते हैं भी एक्स से जस्ट पहले वाई और जेड और वी के बीच में, अगर जेड और डब्ल्यू के डब्ल्यू जेड और एक्स के बीच में दो, तो जेड और वी के बीच में भी दो होने चाहिए। और आप जानते हैं कि भाई एम जो है दस को ही आएगा, तो एम आपका यहाँ हो गया, ठीक है। और बचा क्या आपका, और कोई बच रहा है, और कोई बच रहा है आपका? लेकिन आपके दिमाग में ये बात आ रही होगी कि सर सर आपने ये तो कर दिया, ठीक है, हमने मान लिया, कोई इशू नहीं है, लेकिन ऐसा भी तो पॉसिबल हो सकता था कि भाई डब्लू से ऊपर नहीं, जैसे मान लीजिए डब्लू यहाँ था, ठीक है, और जेड आपका यहाँ, ठीक है, ओ आपका यहाँ, ठीक है, मान लिया हमने। आप कहेंगे सर एक्स यहाँ भी तो हो सकता था, एक्स से जस्ट पहले वाई, तो जेड और एक्स के बीच में दो, तो जेड और वी के बीच में भी कितने हो जाएंगे, एक दो, वी आपका यहाँ, ठीक है, और एम आपका यहाँ हो जाएगा। ऐसा भी तो संभव है आपका, ऐसा भी तो संभव है, बताइए कि या नहीं है संभव ऐसा, ऐसा संभव है या नहीं, बोलिए इधर, बताइए, अरे बताओ जल्दी।
देखो इसने एक बात कही है, इसने ये बात कही है कि M attend meeting on even day of month having thirty day, मतलब उसने ये भी फिक्स कर दिया कि इवन डे तो है लेकिन थर्टी डे भी होना चाहिए, इवन डे तो है लेकिन थर्टी डे भी होना चाहिए। तो आप कहेंगे सर यहाँ पे एम जो है इवन डे तो है लेकिन थर्टी डे नहीं है, यहाँ थर्टी वन डे है। इवन डे तो है लेकिन यहाँ पे कितना है, थर्टी वन डे आ रहा है, जनवरी में इकतीस दिन होते हैं, लेकिन वो कह रहा है कि इवन डेट के साथ साथ उसमें क्या होना चाहिए, इवन डेट के साथ साथ वो आपका तीस दिन वाला महीना होना चाहिए। आप कहेंगे सर एम जो है इवन डेट पे है और तीस दिन वाला महीने पर भी है, लेकिन इस वाले पॉसिबल केस में जनवरी इकतीस दिन का होता है, तो ये वाली पॉसिबल केस आपका कैसे हो जाएगा, रॉन्ग। दूसरी बात आपके दिमाग में आ रही होगी कि सर आपने कहा था कि भाई डब्लू और जेड के बीच में एक है, तो आपने डब्लू के नीचे क्यों रखा, ऊपर क्यों नहीं रखते? तो मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं एक छोड़ के जेड को ऊपर रखता ना, तो जेड कभी भी एक्स और वी का कॉमन नहीं हो पाता। अगर मैं डब्लू के ऊपर एक छोड़ के या इस वाले केस में अगर ऊपर रख देता जेड को, तो जेड कभी भी आपका, क्योंकि जेड आपका पहले नंबर पे कहलाया जाता, तो उस केस में कभी भी वो आपका नहीं हो पाता। ठीक है, क्लियर बात ये? तो ये आपकी बात कैसी हो जाएगी, राइट। अब बचा कौन, M N O V W X Y N Z, M N O, N बच रहा है तो एन आपका यहां आ गया। ठीक है, क्लियर बात ये? चलिए, क्या ये बात क्लियर सभी को? हाँ, ये लाइन मैंने लास्ट उस समय पढ़ी नहीं थी ना, मैंने ई भी नहीं पढ़ी थी, लेकिन ये वाली लाइन पढ़ी नहीं थी उस समय पे, कोई नहीं। चलिए कर लिया सभी ने। अगला देखिए, हिंदी वाला कोई बच्चा लेना चाहता है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए भाई, हिंदी वाला कोई बच्चा स्क्रीनशॉट लेना चाहता है तो ले लीजिए। हिंदी वाला कोई भी स्टूडेंट अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहता है तो ले सकता है जल्दी से। हिंदी वाला कोई भी बच्चा, बेटा इसको थोड़ा सा लाइक वाइक शेयर भी कर दिया करें, ठीक है, शेयर और लाइक एटलीस्ट कर दिया करें सभी के सभी। और आप में से अगर कोई भी बच्चा अगर पहली बार जुड़ता है तो चैनल को Subscribe भी कर लें। Exampur बैंकिंग क्लासेस आप रेगुलर बेसिस पे देखते हैं तो Subscribe भी कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए कर लिया भाई। M attends his meeting on which of the following date? M attends his meetings on which of the following dates? तो M किस में अटेंड करता है मीटिंग भैया? M आपका, तो M आपका जो है वो अप्रैल में, दस अप्रैल, C option right. C option आपका कैसा हो जाएगा, राइट हो जाएगा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का कैसा होगा बच्चों, राइट आंसर। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का कैसा होगा बच्चों, राइट आंसर होगा। क्लियर है बात ये? अगले प्रश्न पे चलते हैं, चलिए आगे आ जाइए।
चलिए इस क्वेश्चन को देखिए, या इसको रहने दीजिए, इसको रहने दीजिए, उसको ही देखिए पहले। ये जो छूट गया है इसको ही देख लीजिए पहले, पहले इसको ही देख लीजिए जो छूट गया है। मैं वही सोच रहा था कि मैं <laughs> अभी मैं इस क्वेश्चन को कराऊंगा तो पैंतालीस, अ, पचास के आसपास टाइम हो जाएगा, फिर सर्कुलर वाले के टाइम बचेगा ही नहीं। तो कोई नहीं, उसको कल करा देंगे, ठीक है ना, उसको हम कल करा देंगे, ठीक है। इसको देखिए जल्दी से सभी लोग, करिए भी जल्दी से, करो भी जल्दी। क्या हुआ जिया? अच्छा शुरू कर दिया था क्या? कोई नहीं, कल करा देंगे। मुझे लग रहा है कि समय ज़्यादा हो जाएगा, फिर गड़बड़ ना हो जाए। कह रहा है eight person are sitting around a square table such that two person sit on each side of the table, ठीक है।
हर पर्सन जो है वो साइड पे बैठा हुआ है। कह रहा है कि भाई each of them either have nine या टेन टॉफी, ठीक है, प्रत्येक के पास जो है क्या है, आइदर नाइन और टेन टॉफी, ठीक है। चलिए, B who has ten toffee sit fourth left of A. B जो है उसके पास दस टॉफी है, कह रहा है कि ए के फोर्थ लेफ्ट में बैठा हूं मैं, ठीक है। चलिए फिर आपसे आगे कह रहा है none of the person having nine toffee sit together. कोई भी पर्सन जिसके पास नाइन टॉफी है वो एक साथ नहीं बैठे होंगे। किसके, जिसके भी पास नौ टॉफी होंगी वो एक साथ नहीं बैठे होंगे, ठीक है। फिर कह रहा है कि not more than one person sit between H and E. H और ई के बीच में एक से अधिक लोग नहीं है। एच और ई के बीच में एक से अधिक लोग नहीं, not more than one person, ठीक है। Not more than one person sit between H and E. Not less than three person, not less than three person have same number of toffees, ठीक है। तीन से कम नहीं होने चाहिए, not less than three person have same number of toffee, मतलब तीन से कम नहीं होने चाहिए भैया, तीन से कम ना हो, not less than, तीन हो सकती है, तीन से अधिक। Not less than three का मतलब है तीन से कम ना हो, तीन हो सकते हैं, तीन से अधिक हो सकते हैं, लेकिन तीन से कम कोई भी ऐसा ना हो कि सेम नंबर ऑफ टॉफी जिसके पास ना हो। एफ फेसेस सी, एफ जो है वो सी को फेस कर रहा है, ठीक है। कह रहा है कि भाई and both have same toffee as A. अब बताओ एफ सी ए के पास, तीनों के पास कैसी है, सेम टॉफी है, या तो नौ ही होंगी या दस होंगी, या नौ होंगी या दस होंगी। Only one person sit between F and G, F और जी के बीच में एक पर्सन, ठीक है। G is not neighbour of B, G जो है वो बी का पड़ोसी नहीं है। डी है जो odd number of toffee, odd number का मतलब है डी के पास कितनी है, नाइन टॉफी है, ठीक है। फिगर है and sit second to the right of A, और आपका ए के सेकंड राइट में है, ठीक है। चलिए, E is not third right of A, E जो है वो आपका जो है ए के तीसरे राइट में नहीं है। Two person sit between B and H, B और एच के बीच में दो पर्सन है, बी और एच के बीच में दो पर्सन है, ठीक है। मैंने मान लिया कि भाई ए को यहां मान लिया, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, बी आपका यहीं आएगा और कहीं आ ही नहीं सकता, ठीक है। अब आप कहेंगे सर ए आपका यहां भी हो सकता है, तो ए आपका यहां भी तो हो सकता है, ऐसा तो जरूरी नहीं है कि ए आपका यहीं फिक्स हो जाएगा, भाई ए आपका यहां भी तो हो सकता है। तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक है, बी आपका यहीं आएगा हर केस में, ठीक है। चलिए फिर आपसे बोला था कि भाई आ, ए के सेकंड राइट में डी है, ए के सेकंड राइट में आपका क्या है, डी, ठीक है, डी जिसके पास नाइन टॉफी है, ठीक है, जिसके पास क्या है, नाइन टॉफी।
ए के सेकंड राइट में आपका क्या है, डी, जिसके पास क्या है, 9 टॉफी। ठीक, चलिए फिर आपसे आगे क्या कह रहा है, आगे आपसे क्या कह रहा है, ध्यान से देखेंगे। कह रहा है जी जो है बी का पड़ोसी नहीं है, जी जो है तो यहाँ पे जी नहीं होगा, जी यहाँ नहीं होगा। ठीक है, तो फिर कहाँ होगा जी, जी आपका यहाँ हो सकता है, जी आपका यहाँ, जी यहाँ। आप जानते हैं कि भाई जी अगर यहाँ होने के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, एफ और सी के बीच में अपोजिट। तो अगर आप यहाँ देखें कि भाई एफ के अपोजिट, अगर एफ के अपोजिट, तो आप ध्यान से देखो एफ के अपोजिट सी यहाँ हो सकता है, नहीं तो एफ के अपोजिट यहाँ सी नहीं हो पाएगा, एफ के अपोजिट यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यही हो सकता है। अगर आपने एफ को यहाँ रखा तो एक छोड़ के जी नहीं हो सकता, बी का पड़ोसी हो जाएगा। एफ, एफ को यहाँ रखा तो एक छोड़ के जी यहाँ हो सकता है। अगर आपने यहाँ देखा तो एक छोड़ के ऑलरेडी बी है और एक छोड़ के ऑलरेडी ए है, तो यहाँ तो एफ हो नहीं सकता, एफ यहीं होगा और एफ के अपोजिट में सी, एफ और जी के बीच में एक परसेंट जी यहाँ हो जाएगा। ठीक है, सिमिलरली इधर भी देखेंगे बी का पड़ोसी यहाँ नहीं होगा, जी आपका यहाँ नहीं होगा, बी का पड़ोसी जी, और कहेंगे सर एफ के अपोजिट में सी यहीं आ सकता है। ठीक है, तो अगर आपने एफ को यहाँ रखा तो एक छोड़ के ऑलरेडी ए है, एक छोड़ के ऑलरेडी बी है, तो एफ आपका यहीं आएगा, तो एक छोड़ के आपका जी यहाँ, तो एक छोड़ के यहाँ तो हो नहीं सकता क्योंकि बी का पड़ोसी आपका है नहीं जी, एफ के अपोजिट में आपका सी यहाँ हो गया। ठीक है भाई, फिर आपसे कह रहा है एच और बी के बीच में कितने परसेंट है, दो, दो छोड़ के ऑलरेडी आपका क्या है, जी है, तो दो छोड़ के ऑलरेडी यहाँ पे आपका एच यहाँ हो जाएगा। इधर देखोगे तो दो छोड़ के ऑलरेडी जी है, तो दो छोड़ के यहाँ भी ऑलरेडी आपका क्या है, एफ, इधर भी दो छोड़ के एफ है, इधर भी दो छोड़ के ऑलरेडी जी है, तो ये वाली बात आपकी कैसी हो जाएगी, रॉन्ग। ये वाली बात आपकी कैसी हो जाएगी मेरे प्यारे बच्चों, रॉन्ग हो जाएगी। ठीक है, अब दो चार छः सात बचा हुआ पर्सन आपका यहाँ आ जाएगा। अब बचा कौन है, आप कहेंगे सर ई बच रहा है, ई आपका बच रहा है ई, तो भाई ई आपका थर्ड राइट में है भी नहीं, ए के तीसरे राइट में नहीं है, पहले दूसरे तीसरे चौथे पांचवें राइट में है ई के। ठीक है, डी का कितना है, नाइन है। तो इसने कहा था कि भाई कोई भी दो पर्सन, कोई भी दो पर्सन आपका जो है वो आपका none of the person having nine toffee sit together, nine जो है वो एक साथ नहीं बैठे होंगे, तो इसका मतलब है यहाँ दस होंगी, यहाँ आपकी क्या होंगी, दस होंगी। ठीक है, फिर बी के पास कितनी टॉफी है, बी के पास भी दस टॉफी है, बी के पास भी क्या है, दस टॉफी है। <clears throat> ठीक है, फिर कह रहा है कि not more than one person sit between H and E, H और ई के बीच में एक से अधिक नहीं, केवल एक ही पर्सन है। एच और ई के बीच में एक से अधिक पर्सन नहीं है, एक ही पर्सन है, तो वो बात भी हमारी कंडीशन ठीक है। ठीक है, कह रहा है not less than three person have same number of toffee. ठीक है, नॉट लेस देन थ्री, आप जानते हैं भाई दस तो हमारे पास हो ही चुके हैं पहले से ही, हमारे पास पहले से ही दस तीन हो चुके हैं। अगर तीन दस हो चुके हैं तो ये एफ सी ए, एफ सी, तो अगर एफ के पास 10 है तो सी के पास भी 10 होगा भाई, और ए के पास भी 10 होगा, क्योंकि एफ सी ए के पास सेम नंबर ऑफ टॉफी है। ठीक है, अब आपने थोड़ा सा दिमाग लगा दीजिए कि भाई हमारे पास 1 2 3 4 5, 5 ऐसे लोग हैं जिनके पास नंबर ऑफ टॉफी कितनी है, 10 है। 5 ऐसे लोग हैं जिनके पास नंबर ऑफ टॉफी कितनी है, 10। तो ऑब्वियसली सर ये बात कंफर्म हो जाएगी कि भाई बचे 3% के पास 9 होंगी। तो आप कहेंगे सर ई बच रहा है तो ई के पास 9 होंगी और एच के पास भी 9 टॉफी कंफर्म होंगी। इसमें कोई दोहरा वाली बात नहीं होगी कि उसके पास नहीं होंगी। ठीक है, क्योंकि भाई उसने कहा था कि भाई, अ, not less than 3, at least 3 से कम तो ना हो, 3 हो जाए या 3 से अधिक हो जाए, 3 से अधिक हो जाए वो एक अलग बात है, लेकिन कम से कम 3, नॉट लेस देन 3 मतलब 3 तो हो, नॉट लेस देन 3, 3 से कम नहीं होनी चाहिए, 3 हो जाए या 3 से अधिक हो जाए, सेम नंबर ऑफ टॉफी। ठीक है ना, तो ये बात आपकी कंडीशन कैसी हो जाएगी, राइट। कर लिया सभी ने? अरे कर लिया सभी ने या नहीं किया, बताइए जल्दी से एक बार। पता नहीं आप लोग कहाँ चले जाते हैं, समझ नहीं आता क्या है क्या नहीं है। इतना बेहतरीन चीज़ें आपको मिल रही हैं, लेकिन आपको तो वही फूहड़ चीज़ें चाहिए ना। जब कहते हैं ना कि सही है ना, ये बात बिल्कुल सही है, इसमें कोई दोहरा वाली बात नहीं। कर लिया? चलिए, अगर कोई हिंदी में देखना चाहता है तो हिंदी में देख ले भाई, हिंदी में देखना चाहता है तो हिंदी में देख ले। ठीक है, चलिए। Who among the following has 9 toffees? 9 toffee किसके पास है भाई? Who among the following 9 toffees? E के पास है, ठीक है। डी और एच आपको दिया नहीं गया है, डी और एच दिया नहीं गया, तो ई आपका ए ऑप्शन में दिया गया है। ई जो है वो आपको ए ऑप्शन में दिया गया है, ए ऑप्शन में E will be right, E will be correct, A option में आपको ई दिया गया, ठीक है। चलिए आगे देखें, ये भी हो नहीं पाएगा भाई, अभी समय नहीं है ना, ये भी नहीं हो सकता। चलो इसको देखो, इसको देखिए जल्दी से सभी लोग बच्चे।
कितने बजे तक स्टूडियो खाली चाहिए था अपना?
हम्म?
स्टूडियो कब कितने बजे है गाड़ी?
नौ से दस।
स्टूडियो खाली।
सिक्स बॉक्सेस, आ जाइए इधर आ जाइए, देख लीजिए, कर लेते हैं। Six boxes A B C D E and F, one above another and contain, एक दूसरे के ऊपर रखे हुए हैं भाई, ठीक है। और कह रहा है कि भाई contain different item, flower, book, chocolate, fruit, watches and toy, but not necessarily in the same order. A is placed either top और बॉटम। ए जो है या तो टॉप पे हो सकता है, दो तीन चार पाँच छः, या आपका बॉटम पे हो सकता है ए, और तो कहीं नहीं हो सकता, इसके अलावा तो नहीं हो सकता ना, या तो टॉप पे या बॉटम पे, इसके अलावा क्या होगा भाई, इसके अलावा हो क्या सकता है मुझे बताइए जरा, हो सकता है कुछ और? ठीक है, या तो टॉप पे ही होगा या बॉटम पे, कह भी रहा है वो, कह रहा है box of watch is placed at bottom, जो वॉच है भैया वो बॉटम पे है, वॉच जो है वो बॉटम पे है, ठीक है भाई। Only one box is placed between D and F, D और एफ के बीच में एक बॉक्स है। Two boxes are placed between A and D, A और डी के बीच में दो बॉक्स है, ठीक है, ए और डी के बीच में दो बॉक्स है। आप कह रहे हैं डी और एफ के बीच में एफ ऊपर भी हो सकता है नीचे भी हो सकता है, ठीक है, आगे देखेंगे थोड़ा सा। कह रहा है सी इज प्लेस्ड, कह रहा है D which contains fruit, D जो है वो आपका क्या कंटेन करता है, फ्रूट कंटेन करता है, डी जो है वो फ्रूट कंटेन करता है, ठीक है। फिर कह रहा है C is place below E, C जो है वो आपका क्या है, बिलो है ई से, लेकिन जस्ट बिलो नहीं है, but not just below E, ठीक है, लेकिन आपका जस्ट बिलो नहीं है। Box of toy is place between D and F, box of toy is place between D and F, toy जो है वो डी और एफ के बीच में रखा जाता है, तो एफ अगर यहाँ है तो टॉय यहाँ जाएगा, एफ यहाँ है तो टॉय यहाँ जाएगा, एफ यहाँ है तो टॉय यहाँ, एफ यहाँ है तो टॉय यहाँ, अभी तो आ सकता है, ठीक है। टॉय आपका यहाँ क्या होगा, टॉय होगा, ठीक है। आगे आपसे क्या कह रहा है, The box which place just above B is contain books. जो आपका बॉक्स जस्ट अबव बी से वो क्या है, बुक कंटेन करता है। बी से जस्ट अबव वाला जो है वो कंटेन करता है बुक्स, ठीक है। आगे कह रहा है box of chocolate is not placed on the top. Chocolate वाला बॉक्स जो है टॉप पे नहीं है, चॉकलेट जो है वो आपका कहाँ नहीं है, टॉप पे नहीं होगा, ठीक है भाई। चलिए, box of chocolate is not place adjacent to A, और ना ही चॉकलेट वाला एडजेसेंट होगा ए के, ठीक है, और ना ही एडजेसेंट है वो आपका ए के, ए के एडजेसेंट भी नहीं होगा, ठीक है। आगे आपसे क्या कह रहा है, E is not placed just above and below D. E जो है ना तो जस्ट अबव है और ना ही जस्ट बिलो है। ई जब ना जस्ट अबव ना जस्ट बिलो, अगर ना जस्ट ऊपर ना नीचे, यहाँ ई हो नहीं सकता क्योंकि ई के नीचे सी है, तो ई आपका यहाँ हो जाएगा, ना तो जस्ट ऊपर ना ही जस्ट नीचे। ई यहाँ हो नहीं सकता क्योंकि ई के नीचे फिर सी नहीं आ पाएगा, तो ई आपका टॉप पे ही होगा फिर, ठीक है। ई आपका कहाँ होगा, टॉप पे। डी और एफ के बीच में एफ ऊपर नहीं हो सकता, ऑलरेडी ई है तो यहाँ पे एफ हो जाएगा। यहाँ डी और एफ के बीच में ऊपर नहीं हो सकता, एफ यही होगा, और डी और एफ के बीच में क्या है, टॉय। डी और एफ के बीच में मेरे प्यारे बच्चों क्या है, टॉय दे रखा है आपको, ठीक है। फिर आपसे कह रहा है बी के जस्ट ऊपर क्या है, बुक्स है, तो बी के जस्ट ऊपर फ्रूट ऑलरेडी है, यहाँ पे यहाँ अगर बी को रखें तो यहाँ से फ्रूट ऑलरेडी है, तो यही रखना पड़ेगा। बी से जस्ट ऊपर क्या है, बुक्स, ठीक है। बी से जस्ट ऊपर बुक्स आ सकता है, बी से जस्ट ऊपर यहाँ फ्रूट है, तो यहाँ पे बी से जस्ट ऊपर क्या आएगा, बुक्स आ जाएगा, ठीक है। आगे आपसे क्या कह रहा है भाई, आगे आपने कहा कि दो चार पांच, तो ई के नीचे सी, दो चार पांच, यहां पर ए है, ये यहां पर आपका क्या है, ए, ठीक है। तो ऑब्वियसली यहां पे क्या जाएगा, आ, क्या बचा, सी बचा, सी यहां जाएगा। अब आपने क्या देखा, आगे क्या कह रहा है, F does not contain flower. अगर एफ फ्लावर नहीं है तो फ्लावर ये पसंद करेगा फिर, ठीक है, ये फ्लावर पसंद करेगा। फिर कह रहा है कि भाई चॉकलेट, चॉकलेट ना तो टॉप पे है ना ही ए के एडजेसेंट है, तो देखो यहां पे देखेंगे तो चॉकलेट यहां तो रख सकते हैं हम भाई, टॉप पे चॉकलेट नहीं, चॉकलेट यहां रख दीजिए। बचा क्या आपके पास, आपके पास फ्लावर बचा, तो फ्लावर आप यहां रख दीजिए। लेकिन आप यहां कहेंगे सर ए के, ए के पड़ोस में चॉकलेट नहीं है, ए के पड़ोस में चॉकलेट नहीं है, नहीं है तो ये पॉसिबल केस आपका रॉन्ग, ये वाला पॉसिबल केस आपका कैसे हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, और ये वाला आपका डेफिनेट में राइट, ये वाला आपका डेफिनेट में कैसे हो जाएगा बच्चों, राइट हो जाएगा। क्या ये बात क्लियर है? ठीक है, बाईस के बाद ठीक है दशरथ, एक काम करता हूँ, देखो पीपीटी है ना, पीपीटी की पीडीएफ बना के आज चारों पांचों जितनी भी बच रही हैं, आज कितनी तारीख है, उनतीस तारीख है ना, मैं एक साथ सारी दे देता हूँ, ठीक है ना। बाईस से लेकर अब तक टिल टुडे तक की मैं दे दूंगा आज जरूर, ठीक है। आज आपसे प्रॉमिस है कि आज आपको मिल जाएगी जरूर पीडीएफ, ठीक भाई। चलिए, होपफुली सेशन आपको पसंद आया होगा भैया, ठीक है ना।
Which of the following box is placed at the second of to the top? Second to the top आपका बॉक्स कौन सा है? सेकंड टू द टॉप, तो टॉप से सेकंड आपका कौन सा है? बुक्स है, बी, ई, सॉरी ई, तो ई आपको सी ऑप्शन में दिया गया, C option right. Second top, top से सेकंड पर कौन है? ई है, जो बुक्स पसंद करता है, तो आपका क्या हो जाएगा? C option right. C option इस क्वेश्चन का कैसे हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों? Right answer. क्या ये बात क्लियर है सभी को? जल्दी से बताइए, क्या ये बात क्लियर है? तो देखिए आप लोग जो भी बच्चा है बिना सब्सक्राइब किए हुए कोई जाएगा नहीं, ठीक है। और अगली जो क्लास है वो रूपम मैम की है, जाना कहीं भी नहीं है, यहीं रहना है सभी को। SBI Clerk 2021 हम टारगेट कर रहे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास आपकी रूपम मैम की, सब यहीं रुके रहिएगा, बेहतरीन बेहतरीन चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। उससे अगली क्लास आपकी शिवम सर की है, उससे नेक्स्ट क्लास आपकी, अ, 10 से 11 आपकी कौन सी है? शिवम सर की, ठीक है। तो सभी बने रहिएगा ज़रूर, जाना कहीं नहीं है किसी को भी, और सेशन को हो सके तो शेयर भी कर दिया करें, ठीक है। और सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर लगता है कि हमारे लिए बहुत बेहतर है तो लाइक भी कर दिया करें, ठीक है। Thank you so much, take care.